वैसे तो मैं 10W 50 डालता हूं बट इस बार जो है यह डाल रहा हूं क्योंकि यह बाइक जो है दो चार दिन का मेहमान है बस इसके बाद यह बाइक मेरे पास नहीं रहे हैं वेलकम बैक तो दे चैनल दोस्तों और आज के इस वीडियो में हम लोग चैंज करने वाले हैं इसका च चलाते हैं तो फोर्त डेट के बाद वह क्या ein स्ञाआ तो तो आब मैं centered डालने वालाँ आज वह नया में डालने वालाम हूं उक्वरोंने रख इस वार जबालने वाला हूं यह है पॉंका चैन इस-फ्वॉकट और इसकी क्वालिटी और जो मैं भी निकाल ओगा उसकी दि क्या ग्री से नहीं यह लग यह देखो और इस यह क्योंकि रॉलन को चैन है इसका में थोड़ा सा भी बताऊंगा पहले आप चैन देख लो सब में इसमें आरा लिखा रहेगा जो अभी निकलेगा उसको में आप लोग को दिखाता हूं कि कौन सा जब तक हमारे अजिंबा इस इसका डेटेल बता देता हूं कि आखिर आप लोग कौन सा जो है डलवा सकते हैं जो रिम बाली 200 आती है ना एक्सपल्स की उसका जो चैनुस पॉकेट है और इसका चैनुस पॉकेट है वो थोड़ा सा डिफ्रेंस है क्योंकि इसके जो टीत है वो कम वाला आता है और जो एक एक्स्ट्रीम 200R, X nat 202 X , Xπulse 200T तो यह जो टीन बॉडल है ना इनका इंजन के लगभबग पार्ट्स जो है वह सेम आते हैं चैनुस पॉकेट हो इंजन की कुछ प्लच प्लेट है वो सब लगभग सेम आते हैं ठीक है लगभग सेम ही आता है क्योंकि मैंने बहुत सारे अर आने वाले चैने पॉकिट वैसे तो इतना भी खराब नहीं हुआ है हो गया है यह देख लो अभी औहों इसके दाथ कड़ गया यार काफी कड़ चलो निकलने के बाद दिखाता हूं उससे पहले में आप लोगों कुछ चीज बता जो नॉर्मल मैंने यह डाला था या फिर एक आप कितने में ले लेते हो ठीक है तो यह मैं होल से यह मैं होल सेल मार्केट से लाया हूं तो मुझे काफी सस्ता बढ़ा है अभी मैं आपको पुरा पुराने वाले कर दो है दिखाता हूं कंडिशन निकलने के बाद वह जिए बहुत बड़ी बात बोली है कि आज के समय में लोग बैशनी डूनते हैं सस्ता डूनते हैं और यह सोटा का सही बात है जिसको भी चाहिए हो सस्ता ही डूनता है क्योंकि बैश लेने जाएंगे तो जो चीज हजार उपे का आपको पड़ रहा है वो चीज आपको बाइस सो पच्चिस सो का पड़ेगा वहीं पिर अखरने लगता है क्यार हजार उपे की चीज के लिए मैं पच्चिस सो तीन अजार क्यों दो यह पुराना वाला है जो कि हीरो करी आर का है करिज्मा आर का मैंने डाला था और यह फ्रंट स्टॉक्ट है और यह नया वाला है तो दिखाए छोटू क्या नाम है तुमारा एहमद रजा क्वाल्टी में तो फरक है हीरो को स्टॉक आथ है उसकी बिल्कुल लो क्वालिटी लग रही है वोई रोलन का जो है थोड़ी सी क्वाल्टी में अच्छी हाई-फाई है ठोड़ी लग रही है और इसमें कुछ नंबर से दिखा आर-3-2 लिखा हुआ है और इसमें 13 टीथ data नहीं लिखा है एक दो तीन चार पांच छेशा का नोग दस ग्यारा बारते रही है अब बैक बाला दिखाते हैं दोनों कंपेर करके का बैक वाला नया वाला निकालने पुराने वाले में आर पीजे 37 तीथ का है पीछे का चिक है यह और इजनल जो आदा है वह 37 आता है इसमें इसमें नहीं होगा इसमें नहीं होगा इसमें नहीं होगा यह लिखा है 940 कुछ कोड है अब फरक बहुत है एक में दोनों को ऐसे दिखा ना कितना फरक है यह बहुत चोटे और बड़े का बहुत फरक है लगा लगा दो इस वजए से क्यूंकि मैंने नचैन बड़ा डलवाया था लास्टाइम क्यूंकि मैंने कुछ लोगों ने मुझे बोला था कि यार इसको बड़ा लगा लोगे ना तो जो इनिशियल पीका पेना वह तेज हो जाता अच्छा हो दिखा रहां जाता है बड़ लांग रूट में लिए दिक्कत करती है और जो मैंने ब्लाओ चलाया है उसमें मुझे दिक्कत करी है क्योंकि चैन्स पोकेट बड़ा होता है ना जिसके वज़े से मुझे गेर जो आना वो दिखता नहीं था अब यह क्या है कि यह और जो पताओ लगा दिया अरी इस पर गरिस लगा दो हम तोड़ी लेने जा रहे हैं तोड़ी लेले जा रहे हैं टोडी ले गारे क्योंकि हाथ के बसके काम नहीं है एक्सल आप दूरी जो है तुमसे ना उपाएगा देदो गुरुजी को देदो अरे वाँ जब दी जैन गोस कराओ चार्टोफ ने इसके लिए शाप करादे चाहिए चाहिए चार्सोफ पान्सु मेटर पे चार्सोफ फान्सु पान्सु पे चाहिए आपको लेकर दिए यहां पर आजाएगा और यहां पर पॉंटे दिखने लगेंगी जैसे जैसे पुराना होगा वैसे वैसे यह इसको टाइट करने में काम आता और यह आगे आता रहता है ना यह कहना चाहरा है भाई नीचे का पैनल खोल दिया है अब इंजय नोईल जो है पुराना वो ड्रेन क ठीक है मोटूल का 300 गोल्ड 10W 30 वैसे तो मैं 10W 50 डालता हूं बट इस बार जो है यह डाल रहा हूं क्यूंकि यह बाइक जो है दो चार दिन का मेहमान है बस इसके बाद यह बाइक में पास नहीं रहेगी मेर पास कोई नहीं बाइक आने वाली है वह क्या है वह आप लोग अ यह बहुत नुक्सान करा रहा है मेरा एक तो ही है उदर पैनल तोड़ दिया ऑईल भी गिरा दे रहा है तो दोस्तों देखे चैनिस पॉकेट डलने के बाद तो वैसे स्मूध चलती है बाइक लेकिन क्या था जैसे अब तीसरे गेर पे चल रहा है ना अब यह चोथे पर आ तो यह हो गया है तो यहीं दिखाना था आप लोगों को कि चैनिस पॉकेट जो है रोलन का जो मैंने अभी डलवाया वह चैनिस पॉकेट में बहुत अच्छा होता है ऐसा नहीं कि मैं कोई पर मोशन कर रहा हूं बस मैं को लगा कि यार चलो आप लोग भी कही नहीं बाइक करते हो तो थोड़ा बहुत काम करे गई करेगा यह चीज़ सायद अब तक मैंने तीन यह चैनिस पॉकेट चैंज कर चुका हूं इस बाइक पर और ऑफिशल एक तालीस हजार मेरी बाइक चली है अभी हैं एक तालीस हजार पानसो बहत्तर किलोमेटर तो यह वीडियो को यह इंट्रेस्टिंग और न्यूव वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए गो फो यह पैशन एंड ली फो यह दिम थैंक यह सो मच वाचिंग